यह देश आपका है यह लड़ाई आपकी है आज तमाम नौजवान बेरोजगार क्यों है हम इस्तिहार तो देख रहे हैं होडिंग देख रहे हैं मदर ऑफ डिमोक्रिसी लिखा है कहते हैं कि हमारी अर्थ के वस्ता बहुत तेजी से आगे बढ़ रही है तो इतने नौजवान बेरोजगार क्यों है तो जहां जहां जाते हैं बेरोजगार नौजवान क्यों दिखते हैं इतनी महंगाई क्यों है इतनी महंगाई क्यूं है क्या आप इतने बड़े काम कर सकते हो लेकिन एक गास सिलिंडर का दाम कम नहीं कर सकते है आप छोटे व्यापारियों की मदद नहीं कर सकते है आप रोजगार नहीं बनवा सकते है तो फिर आपकी सरकार किस काम की है लोगों को दबाने के लिए है या अडानी जी को आगे बढ़ाने के लिए है तो आज ये समय आ गया है कि हमें गंभीरता से सोचना पड़ेगा ये सरकार पूरी कोशिश करती है कि आपका ध्यान भटकाया जाए अब आप सोचिए कन्या कुमारी से कश्मीर तक एक आदमी चला उसके साथ लाखों लोग चले क्या पैगाम लेके चला किस लिए चला उसके दिल में क्या भावना थी कि लाखों लोग देश भर से उससे जुड़के चले समता एकता की भावना थी आज आपके सारी मीडिया आपके सारे मंत्री आपके सारे सांसद आपके सारे कारे करता कह रहे हैं कि राहुल जी ने विदेश जाकर देश का अपमान किया राहुल जी ने एक वर्ग का अपमान किया क्या एक आदमी जो कन्या कुमारी से लेकर पांच हजार किलो मीटर कश्मीर तक चलके ये रोज रोज कहता है कि इस देश को एक होना चाहिए, सब को समान दृष्टी से देखना चाहिए, क्या ये आदमी देश का अपमान कर सकता है, क्या ये आदमी एक वर्ग का अपमान कर सकता है, तो ये आदमी क्या कर रहा है, ये आपकी आवाज उठा रहा है, ये क्या कह रहा है, कह रहा है कि गरीबों को अपना हक दो, नौजवानों को अपना हक दो महिलाओं को अपना हक दो यहीं तो कह रहा है और हक क्या है हक यह है कि जो आपका है वो आपके हाथों में जाना चाहिए किसी बड़े उद्योगपती के हाथ में नहीं जो प्रधान मंत्री जी के मित्र है यह है आपका हक उसी हक की लड़ाई लड़ रहा है तो आप समझे ये एक इंसान की बात नहीं है ये एक राहुल गांदी की बात नहीं है ये पूरे देश की बात है जब हम कहते हैं लोक तंत्र को बचाना है तो हम किस बात की बचाने की कह रहे हैं क्या कह रहे हैं हम लोग तंत्र क्या होता है खुलके जवाब मांगो सवाल उठाओ यही तो लोग तंत्र है कि आपको कोई आपत्ती है कोई समस्या है आप किसी के पास जाकर अपना हक मांग सकते हैं आप कह सकते हैं हमारे लिए यह क्यों नहीं किया इतनी महंगाई क्यों है? हमारे लिए रोजघार क्यों नहीं बनाएं? लेकिन आज यही हकाब से छीना जा रहा है और आपका द्यार इधर अधर भठकाया जाता है और इतनी चीजों को फैलाया जाता है जो सच नहीं है, जुटों को फैलाया जाता है आप सोचिए राहुल गांधी दुनिया के सबसे दो सबसे बड़े जो शिक्षा के संस्थाने वहाँ से पढ़के आए है हारवर्ड और केमरिज की उनकी डिग्री है केमरिज से उनोंने एकनॉमिक्स में मास्टर्स डिग्री, एमफिल डिग्री उनको मिली कि आप उसको पपू बनाते हैं, पूरे देश भर में आपकी सहायता के साथ मेरे मीडिया के दोस्तों डिग्री आपने देखी नहीं, सचाई आपने देखा नहीं, उनको पपू बना दिया फिर पता चला कि ये पपू तो यात्रा में निकलाया और पता चला कि यह तो पप्फू ही नहीं इसके साथ तो लाखों लोग चल रहे हैं यह इमांदार भी है यह सब बातों को समझता भी है यह जनता के बीच जा रहा है जनता की समस्याओं को सुन रहा है तो जनता इसके साथ चली जा रही है तो घबरा गए घबरा गए कि राहुल गांधी ने संसद में वो सवाल उठाए जिनका उनके पास जवाब नहीं है क्या किया सुन लीजिए एक तरफ से हसी भी आती है कि एक आदमी को रोकने के लिए इतना सारा करना पड़ा जिस आदमी ने राहुल जी के खिलाफ सूरत में कंप्लेंट लगाई आपको मालूम है कि पिछले साल उसने खुद के चैरी में जाके बोला इस पे आप स्टे लगा दीजिए एक साल के लिए अपने ही केस पे स्टे लगवाया फिर वापिस कब गए केस खुलवाने के लिए राहुल गांधी के संसद में अडानी के भाषन देने के एक हफ़ते बाद एक हफ़ते बाद वो आदमी वापिस जाता है कहता है केस खुल दीजिए अब हम तयार है एक महीने के अंदर-अंदर जज कह देते हैं कि राहुल गांधी को दो साल की सजा मिलेगी आपने देखा इस देश में कितने केस हैं कि जेल में दसों साल के लिए पढ़े रहते हैं उनकी सुनवाई नहीं होती ये तो सुनवाई भी फट से हो गई जजमेंट भी फट से हो गई सजा भी फट से हो गई और आपने कह दिया अगले दिन कि आठ सालों के लिए ये चुनाव नहीं लड़ सकते संसद से बाहर कर देंगे इनको वावा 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 बहुत धहर्य है आपमे अरे कायर है कायर है इस देश का प्रधान मंत्री लगा दो केस मुझे पर लगा दो केस मुझे पर जेल ले जाओ मुझे भी लेकिन सचा ही ये है कि इस देश का प्रधान मंत्री कायर है अपनी सत्ता के पीछे छुपा हुआ है अहंकारी है और इस देश की बहुत पुरानी परमपरा है इस देश की बहुत पर पुरानी परमपरा है हिंदू धर्म की पुरानी परमपरा है कि अहंकारी राजा को जनता जवाब देती है और इस देश की बहुत पुरानी परमपरा है कि अहंकारी राजा को यह देश पहचानता है मेरे परिवार ने मुझे एक चीज सिखाई है कि यह देश दिल से बोलता है और दिल से सुनता है यह देश सचाई को पहचानता है और मैं जानती हूँ कि आज वो दिन है जबसे सारा कुछ बदलने लगेगा मेरे मीडियो के साथियों मैं आप से कहना चाहती हूँ बहुत हो गया है मैं जानती हूँ आप पर कितना दबाव है मैं जानती हूँ कि आपको लाइन भेजी जाती है कि आज आपको यह कहना है आज आपको यह लिखना है लेकिन आपकी एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है आज लोग तंत्र खत्रे में हैं अगर सरकार सवाल उठाने वाले को आठ सालों के लिए संसद से निकाल सकती है अगर कह सकती है कि तुम्हें चुनाओ लड़ने की ही अजासत नहीं है तो बहुत गरबड है बहुत गलत हो रहा है और ये लोग तंत्र के लिए ठीक नहीं है ये इस देश के लिए ठीक नहीं है जब आप पत्रकार बने शुरू शुरू में जब आप काम के लिए आए तो आपके दिल में भी ये होगी बात कि देश के लिए मैं सचाई बोलूँगा मैं सचाई बोलूँगी आज आप बोल नहीं पा रहे हैं हिम्मत करिए खड़े हो जाईए आप भी और जैसे खड़गे जी ने कहा कि तमाम पार्टियों ने आज अपनी आवाज उठाई है उनका हम सब धन्यवाद देते हैं और हमें हम सब को एक होना पड़ेगा इसलिए होना पड़ेगा क्योंकि आज ये देश खत्रे में है आज इस देश की सारी संपत्ती एक आदमी को सौपी जा रही है और उस आदमी को बचाने के लिए पूरी सरकार खड़ी हो जाती है बहुत गलत हो रहा है अगर आज मेरे भाईयों और बहनों आप इसको पहचान नहीं पाएंगे तो इस देश को बहुत खत्रे में डाल देंगे इसलिए यहां खड़े हुए महात्मा गांधी जी की समाधी के कुछी गज़दूर खड़े हुए मैं आपको याद दिलाती हूँ कि कितनों ने इस देश के लिए अपना खून बहाया है कितनों ने इस देश की धर्ती इस देश की आजादी के लिए अपना खून बहाया है यह अफसर हैं यहां तैनाद खड़े हैं इसी तरह से इनके भाई सरहत पर खड़े होते हैं हमारे लिए आज भी अपना खून बहार हैं क्या इसके लिए क्या डानी जी के लिए कि अपने देश के किसान के लिए अपने देश के गरीब के लिए अपने देश के छोटे व्यापारियों के लिए महिलाओं के लिए अपने बच्चों के भविश्य के लिए हम सब अपने जान देने के लिए तैयार हैं तो मैं आपसे आगरे करती हूं मेरे देशवासियों झाल झाल